सो ट्रेडर यहाँ पर हमने एक छोटी सी ट्रेड ली है कॉल में। यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पर बाइंग आई है और यहाँ पर मैं बहुत कम पॉइंट लेने वाला हूँ, लगभग पाँच दस, पाँच से दस पॉइंट लेने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा है। एंड मूवमेंट मार्केट ने दे चुकी है, देखो मूवमेंट मार्केट दे चुकी है। एंड मैंने देखो यहाँ से ट्रेड नहीं ली है, यहाँ से से मैंने ट्रेड ली है, तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर रिस्क ज़्यादा रहेगा। एंड अभी देख सकते हो ये मैंने 135 के लगभग इसको बाई किया है और अभी देख सकते हो 122-21 का चल रहा है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा देखो काफ़ी मतलब कि ऐसी मार्केट में मूवमेंट आई है काफ़ी ख़तरनाक, तो मुझे यहाँ से सेल करना होगा। एकदम देखो मार्केट ना एकदम नीचे की तरफ आई थी, सीधे नीचे की तरफ आई थी मार्केट। तो यहाँ पर मार्केट एकदम हमें देखो एकदम मार्केट यहाँ से बाइंग दिखाती है। वैसे पंद्रह मिनट मार्केट ने लिए हैं, लेकिन इस लेवल से मार्केट एकदम ऊपर की तरफ जाती है। तो यहाँ पर हमने एक प्रीमियम प्राइस बाय किया था, ये वाला आठ अक्टूबर का तेईस हज़ार तीन सौ पचास की कॉल यहाँ से यहाँ पर, क्योंकि अच्छी खासी देखो बाइंग आ रही थी और मेरा टारगेट यहाँ तक था क्योंकि, लेकिन देखो यहाँ पर एक कंडीशन अप्लाई हो रही है कि जो ईएमए है ना, उस ईएमए के नीचे ही है अभी मार्केट, उस ईएमए के ऊपर जा रही थी मार्केट, लेकिन <laughs> ये आप देख भी सकते हैं किस तरीके से हम ट्रैप हो चुके हैं यहाँ पर। जल्दबाजी में होप ट्रेडिंग इसे ही कहते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर मैंने 135 पर इसको बाय किया था, मैं आपको इसमें दिखा नहीं पाया, कोई दिक्कत नहीं है। 135 के लगभग मैंने इसको बाय किया था, 135 34 के लगभग मैंने इसको बाय किया था, आप देख भी सकते हैं। और 120 या 19 के लगभग मैंने इसको सेल कर दिया है। तो अभी थोड़े से चांसेस मार्केट देख सकते हो किस तरीके से मार्केट में यहाँ से बाइंग आती है। टोटली मार्केट मॉर्निंग से ही डाउन ट्रेंड में है और मैं यहाँ पर कॉल की बाइंग करने की सोच रहा था, इसी कारण से जो भी अपना ये लॉस हो गया है। और आप देख सकते हो यार काफ़ी अच्छी कैंडल भी बनी थी, इसी कारण से मैंने यहाँ पर बाइंग भी की थी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर हम जो भी है ट्रैप हो चुकी हैं। और अभी अगर मैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में आपको दिखाऊं तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी नेगेटिव कैंडल बनी है, मार्केट स्विंग बना बना कर नीचे की तरफ आ रही है। देखो ये कैंडल काफ़ी ख़तरनाक बनी थी, मार्केट ने यहाँ पर अच्छी खासी मूवमेंट दी है, लगभग 200 से लेकर लगभग मतलब कि 200 पॉइंट की मूवमेंट यहाँ पर मार्केट ने यहाँ पर दी है बहुत कम टाइम में, आप देख भी सकते हैं। और उसके बाद देने के बाद मार्केट नीचे की तरफ आ रही है, ठीक है ना। तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में जब यहाँ पर मार्केट थी ना, तो मैंने यहाँ पर बाय करने की कोशिश की थी, तो इसी कारण से एकदम ऊपर तो गया था, प्रॉफिट भी दिखा था यहाँ पर 500, 600, 700 का, लेकिन आप देख भी सकते हैं किस तरीके से हम ट्रैप हो चुके हैं। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट है, ट्रैप हो जाते हैं। हमारी नेक्स्ट ट्रेड बनने वाली है, तो हम यहाँ पर एक ट्रेड बनाने की कोशिश करेंगे जो कि हमारी पुट में होगी।
क्योंकि अब नेक्स्ट ट्रेड अपनी पुट में ही बनेगी। एंड चांसेस मार्केट के फ़िलहाल तो देखो नीचे के ही थे, मॉर्निंग में भी नीचे के थे, अब भी नीचे के ही हैं। लेकिन मैं थोड़ा सा नेगेटिव पॉजिटिव इसलिए था क्योंकि जो आरएसआई है ना वो काफ़ी डाउन भी था। सो कोई दिक्कत नहीं, चलो हम एक पुट में एंट्री लेने की कोशिश करते हैं क्योंकि मार्केट ने बढ़िया सा एक स्विंग बनाया है। तो यहाँ पर हम 50 क्वांटिटी बाय करेंगे जो कि पुट में। तो यहाँ पर मैंने पुट में 50 क्वांटिटी बाय कर ली है, आप देख भी सकते हैं। ज़्यादा हम इसमें टारगेट नहीं रखेंगे, ये अपना लॉस यहाँ पर रिकवर हो जाए, यहाँ तक अपना टारगेट रहने वाला है। और एसएल जो अपना रहेगा इसमें ज़्यादा से ज़्यादा 1500 का, अगर 1500 का अपना एसएल आज के दिन अभी चला जाता है तो मैं वो ट्रेड नहीं लूँगा, क्योंकि मैंने देखा है कि जब भी मेरी पहले ट्रेड में और सेकंड ट्रेड में मैं ट्रैप हो जाता हूँ, लॉसेस हो जाता है, तो उस दिन मार्केट तो सही चल रही है लेकिन मेरी साइकोलॉजी थोड़ी सी ख़राब है, मैं सही एंट्री नहीं ले पा रहा हूँ। इसलिए मैं अगर इस ट्रेड में मेरा लॉसेस होगा तो मैं यहाँ से अपने ट्रेड को एग्जिट कर दूंगा और ज़्यादा यहाँ पर नहीं रुकूंगा, क्योंकि इसका मतलब मार्केट तो बढ़िया चल रही है लेकिन मेरी साइकोलॉजी यहाँ पर ख़राब है, ठीक है ना। तो देखते हैं किस तरीके से क्या होता है। अभी आप देख सकते हैं इस ट्रेड में तो मेरा प्रॉफिट चल रहा है क्योंकि मार्केट ने बढ़िया कैंडल बनाई है और अपना टारगेट सिर्फ यहीं तक रहने वाला है, उससे ज़्यादा मैं एक्सेप्ट बिल्कुल नहीं करूँगा यहाँ पर, क्योंकि मार्केट में यहाँ से काफ़ी अच्छी बाइंग आई थी, 200 पॉइंट की मूवमेंट दी थी मार्केट ने इस लेवल से। तो मैं यहाँ पर जो भी है नेगेटिव होता, मॉर्निंग में नेगेटिव हो जाता तो ठीक रहता, लेकिन मार्केट काफ़ी गिर चुकी है, टाइम भी देख सकते हो, तो यहाँ पर नेगेटिव थोड़ा सा होना थोड़ा ठीक नहीं है, ठीक है ना। क्योंकि देखो मार्केट ने नेगेटिव कैंडल भी बनाई है, लेकिन मेरा सिर्फ यहीं तक एक्सेप्ट है, यानी ये अगर रिकवर हो जाएगा और थोड़ा बहुत 500-600 का प्रॉफिट हो जाएगा तो मैं यहाँ से एग्जिट कर दूंगा, ज़्यादा मैं एक्सेप्ट नहीं करूँगा आज के दिन, ठीक है ना। तो देखते हैं, इंतज़ार करते हैं थोड़ा सा, ये अपना लेवल रहने वाला है और काफ़ी छोटी वीडियो बनाने की कोशिश मैं आज करूँगा, ठीक है ना। <clears throat> तो देखते हैं, इंतज़ार करते हैं, लॉसेस अगर हो जाएगा रिकवर, देखो कोई दिक्कत नहीं है, लो हो गए, हो ही गया, इंतज़ार करते हैं। अब देखो ये वाला लेवल है, यहाँ तक आने की कोशिश कर सकती है मार्केट। वैसे मार्केट काफ़ी गिर चुकी है तो इसलिए मैं थोड़ा सा ऐसे सोच रहा था कि काफ़ी गिर चुकी है तो क्या पता मार्केट यहाँ पे ऊपर की तरफ जा सकती है। ऐसे ही मैंने बाय नहीं किया था यहाँ पर, ये ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट था, यहाँ पर देख भी सकते हो। इस लेवल पर आने के बाद मार्केट में बाइंग आई है, तो ये मैंने पहले से ही लगा के रखा था। यहाँ से अगर मैं बाय करता ना तो यहाँ से 200 पॉइंट की मूवमेंट आई है, तो आप 100 पॉइंट आराम से मिल जाते। ऐसी मूवमेंट नहीं पता कब हाथ में आएगी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। देख सकते हैं अपना जो भी है लॉसेस रिकवर हो चुका है। मैं ज़्यादा एक्सेप्ट नहीं करूँगा, यहीं तक का अपना टारगेट है, इसमें थोड़ा बहुत प्रॉफिट दिखेगा, उसके बाद मैं ट्रेड नहीं करूँगा टोटली, मैं आपसे पहले ही बता रहा हूँ। थोड़ा इंतज़ार करते हैं, देखते हैं क्या होता है, आने देते हैं मार्केट को नीचे की तरफ। यहाँ पर अगर 200 के लेवल तक ही आ जाती है तो ठीक रहेगा, 40 एक पॉइंट है, 200 के लेवल तक अगर आ जाती है 40 पैंतालीस पॉइंट है, तो अपना यहाँ पर दस दस एक पॉइंट अगर मिल जाएंगे तो अच्छी बात है। यहाँ से मैं एग्जिट कर दूँगा। ज़्यादा मैं आज ट्रेडिंग करने का थोड़ा सा माइंड सेट भी नहीं है कि मैं ट्रेडिंग करूँ, ऐसा कुछ अलग सा सिस्टम हो रहा है। इसी कारण से पहले ट्रेड में ही जल्दबाजी में होप ट्रेडिंग के कारण जो भी है लॉस कर लिया। अब इसमें अगर रिकवर हो जाए होकर थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो जाएगा तो आज का सेटअप यहीं पर क्लोज करेंगे, क्योंकि अगर ट्रेड करने का थोड़ा माइंड सेट नहीं है ना तो नहीं करनी चाहिए उस दिन ट्रेडिंग। जैसा भी बनता है जैसा भी होता है लेकर निकल जाना चाहिए। तो यहाँ पर हमें भाई मिल चुके हैं दस पॉइंट और मैं इस ट्रेड को एग्जिट कर देता हूँ। तो चलो मैं इसको एग्जिट कर देता हूँ। यहाँ पर पाँच सौ के ऊपर ये हो जाता है, चार सौ सैंतालीस, कम ऑन, बस थोड़ी सी पाँच सौ हो ही गया था, बस हो ही जाता है, थोड़ा सा इंतज़ार और करूँगा मैं। एग्जिट, अरे भाई पाँच सौ पर हुआ है या नहीं, देखते हैं कितने पर हुआ है। <laughs> चार सौ बत्तीस के लगभग हुआ है। थोड़ा सा नेट की प्रॉब्लम है, एक मिनट रुकना। सो, यहाँ पर कंप्लीट पाँच सौ का भी प्रॉफिट नहीं हुआ है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। आठ सौ नौ सौ का जो भी है लॉस री आठ सौ का नो लॉस रिकवर करके जो भी है ये प्रॉफिट हो गया है। तो इसमें कोई वो नहीं है। पचास क्वांटिटी मैंने इसमें ली थी, पचास ही क्वांटिटी। मैं आपको पोजीशन डिटेल्स एक बार दिखाने की कोशिश करूँगा। पचास क्वांटिटी मैंने ली थी। ये जो अभी मेरा यहाँ पर ट्रैप हो गया था मैं यहाँ पर, और इसमें मैंने एक सौ उन्नीस में सेल किया था। टोटल इन्वेस्टमेंट आप देख सकते हो कितनी थोड़ी सी मैंने इन्वेस्टमेंट की थी। क्यों? क्योंकि एक तो मैं थोड़ा सा मतलब यहाँ पर नेगेटिव, मतलब थोड़ा सा मुझे यहाँ पर अजीब सा लग रहा था, मतलब कि मार्केट गिरती आ रही गिरती आ रही है, डाउन ट्रेंड है, इसलिए मैंने कम क्वांटिटी में ट्रेड की थी और इसी कारण से कम क्वांटिटी में ट्रेड करने भी चाहिए। और उसके बाद ये मैंने आपके सामने ही ट्रेड ली है। यहाँ पर पचास क्वांटिटी एक सौ सैंतीस पर मैंने इसको बाय किया था, एक सौ बासठ पर सेल किया है। लगभग बीस एक पॉइंट मैंने यहाँ पर कैप्चर की है, क्योंकि अपना लॉस था वो भी रिकवर हुआ है और यहाँ पर थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी हुआ है, ठीक है ना। तो अब मैं देखो यार ट्रेड नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि एक तो माइंड सेट होना चाहिए ना ट्रेड ट्रेडिंग करने के लिए, और दो बज चुके हैं अभी, दो ढाई बज चुके हैं। इसी कारण से अगर मॉर्निंग में होता थोड़ा सा काम तो थोड़ा बहुत काम कर रहा हूँ, इसी कारण से थोड़ा बिजी था, इसी कारण से मैं ट्रेडिंग नहीं कर पाया। आज वीडियो भी नहीं आती, लेकिन मैंने कोशिश की कि मैं वीडियो बनाऊँ, आपको थोड़ा कुछ बताऊँ। अगर मैं यहाँ पर आपको पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम में दिखाऊं तो देख सकते हो किस तरीके से मार्केट ने यहाँ पर ट्रैप करने की कोशिश की है। काफ़ी अच्छी कैंडल भी बनाई थी, ऊपर भी गई थी, लेकिन बहुत ही जल्दी मार्केट ने यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ट्रेडर को ट्रैप कर दिया है, ठीक है ना। अच्छी खासी मार्केट ऊपर जा रही थी, कैंडल भी बनाई थी। तो इस तरीके से इसको होप ट्रेडिंग कहते हैं। तो प्लीज़ जो भी है जिस तरीके से मैंने किया है उस तरीके से बिल्कुल ना करें, क्योंकि ट्रेडिंग करने के लिए आपको मॉर्निंग में ही माइंडसेट बनाना पड़ता है। एकदम आप आते हो कहीं से काम करके, जो, जो भी कुछ करते हो और सीधा सिस्टम पर बैठते हो, तो वैसे ट्रेड नहीं की जाती। अगर कैंडल दिख रही है आपको तो यहाँ पर कॉल में ले लूँ, हाँ बिल्कुल थोड़ा बहुत प्रॉफिट दिख सकता है, लेकिन वो होप ट्रेडिंग होगी कि एकदम मार्केट यहाँ से ऊपर निकल गई तो जो भी है मेरा प्रॉफिट वगैरह जो भी है कम हो जाएगा, प्रीमियम प्राइस ज़्यादा हो जाएगा, उसे हम होप ट्रेडिंग कहते हैं। होप ट्रेडिंग बिल्कुल नहीं करनी चाहिए जैसे कि मैंने किया आज, ठीक है ना। होप ट्रेडिंग के कारण 800 का जो भी है लॉसेस हो गया था, तो मैंने तो यहाँ पर रिकवर कर लिया, लेकिन अगर आप ऐसी गलती करोगे तो शायद ऐसा ना हो कि आप रिकवर कर पाएँ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है ना। मार्केट का ये सपोर्ट है, आज के दिन इससे नीचे थोड़े से कम है चांसेस जाने के, ठीक है ना, क्योंकि ऐसी कैंडल अभी तक बनी नहीं है। अगर मैं आपको दिखाऊँ तो कोई ऐसी कैंडल नहीं बनी है, ठीक है ना, लेकिन ये कैंडल बनी है ऐसी, तो इसके नीचे थोड़े से जाने के चांसेस हो जा भी सकती है, लेकिन मेरे हिसाब से कम है। वैसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट तो भाई साहब तेईस हज़ार के आसपास ही है, ये 200 पॉइंट की मूवमेंट है यहाँ पर, तो जा सकती है, लेकिन ये एक सपोर्ट का काम कर रहा है। कैंडल बनी है तो कुछ तो है यहाँ पर, क्योंकि 200 पॉइंट की अगर मूवमेंट यहाँ पर मिली है, एकदम ऊपर गई है, प्रॉफिट बुकिंग तो नहीं हो सकती यार एकदम इतनी, एकदम 200 पॉइंट ऊपर जाए, है ना, कुछ तो है यहाँ पर। अगर इस लेवल को ब्रेक कर भी देती है ना तो मार्केट 200 पॉइंट की, 150 पॉइंट की मूवमेंट देगी यहाँ पर, और बहुत जल्दी देगी, क्योंकि जब भी कोई स्ट्रॉन्ग लेवल क्रॉस होता है ना तो वहाँ पर आपको पता है या तो बायर होंगे, है ना, यहाँ पर कोई बड़े बड़े जिन्होंने पैसा लगाया हो तो वो ट्रैप होंगे, तो बहुत अच्छे तरीके से मार्केट नीचे आएगा एकदम, ठीक है ना। तो इतना आसान नहीं है ऐसा लेवल मार्केट के लिए ब्रेक करना। अगर कर भी देगी तो यहाँ से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सेलिंग आनी चाहिए, इस लेवल पर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सेलिंग आनी चाहिए, तभी जो भी है ये ट्रैप होंगे और तभी मार्केट एकदम नीचे की तरफ आएगा। स्विंग तो अच्छा बना है नीचे का ही, लेकिन देखते हैं क्या होता है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। आ, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिली होगी। चीज़ें सीखने को आज आपको ये मिली होगी कि आपको कभी भी होप ट्रेडिंग नहीं करनी है, जल्दबाजी में नहीं करनी है। मॉर्निंग में ही आपको माइंडसेट बनाना पड़ता है कि आज क्या करना है, किस तरफ मार्केट का ट्रेंड है, क्या है, कुछ भी है, सब कुछ आपको माइंडसेट मॉर्निंग में ही बनाना पड़ता है, तभी आप ट्रेडिंग कर पाओगे। वरना आप दो बजे आते हो, बारह बजे आते हो, सीधा सिस्टम पर बैठते हो, देख रहे हो कैंडल कहाँ पर बंद। मैं अपनी बता रहा हूँ, मैं अपनी बता रहा हूँ, आपके नहीं। अगर ऐसा करते हो तो फिर जो भी है लॉस होगा। फिर लॉस को रिकवर करने के बाद फिर प्रॉफिट तो हो जाएगा, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपीरियंस, थोड़ा मतलब थोड़ा बहुत आपको पता होना चाहिए कि मार्केट अब नीचे आएगा, अब ऊपर आएगा, थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो लॉस आपका ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वो तो रिकवर हो जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं और ज़्यादा ट्रेड नहीं कर पाऊँगा क्योंकि एक ट्रेड अभी पेंडिंग में है, मुझे पता है, लेकिन नहीं कर पाऊँगा मैं ट्रेड। सो बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। जय श्री कृष्णा सभी को, bye bye, tata, see you.